दोस्तों तुम्हें पता है पिछले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मक्सुटा के मौन्टन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाय धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम्स के डिशिस थे, मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनके खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारे से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जाना सब की किसमत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तुम्हें जरूर सबसे बड़ी मचली पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नो बिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तोर पर उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनोती दी है अरे वो डिंगे बारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब डॉरेमोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे दी डाट यह नजदी की एक पिश पॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचनियां सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा मेरे पास जील और नदी तोनों है डाट क्या सच में जड़ा एक मिनट रुकिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज माउंटें स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ डाट स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फिशेक्स जो कुछ ही देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट अब आप भी तयार हो जाएए अब जल्दे दीजिए डाट हाँ पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या दरुवत है अब आप अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है स्माज गया तुमने डाट को छोटा कर दिया दा कि वो मिनियेचर माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे ज़रा आराम से नीचे उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे ओओ ओओ देट सारी मचलिया है तुमने देखा डाट कितने खुश है जोरी मौन तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे हैं ना सीरीज के बारे में ओ हाँ नो बिता कैस का मतलब यह है कि अलग-अलग तरह के बाहार होती है तुमने सही कहा अच्छा कैस तरह की बताव ना जोरी मौन Rock climbing practice के लिए rocky mountain होते है policies नुप अर high तो हाइकींग के लिए बच्चे mountains पर जाते है survival skills के लिए भी mountains होते है और कई तरह के mountains होते है सुनो दोरी मॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या कोई mushroom का mountain भी होता है का होता है सच मे? काँ पर हो, मुझे देखना है नोबिता, रुख जाओ, मैं उसे पार निकाता हूँ रुक्यो आका मद्सू माउंटेन यहां तुमें मश्रूम्स मिलेंगे ये अब तुम क्या करोगी अच्छा सुनो नोबिता, मैं तुमें बताता हूँ पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेरने होंगे इस तरह और फिर हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है मिनियेचर सान लॉंचर और एक ट्यूब में बादल तुम इनके साथ क्या करोगी थोड़ा सा सबर करो सब तयार है नोबिता अब हम लॉंच करने वाले हैं सन अब हम इसे देंगे काफी सारी जूप और बारिश और फिर तुम देखना नोबिता करीब दस मिन्टों में मश्रूम जुगने शुरू हो जाएंगे जूरी मौन क्या मैं शिजूका और बागी दोस्तों को बुला लाओं हाँ जरूर बुला लाओं में उने ले आता हूँ क्या हम सारे मश्रूम्स तोड़कर खा सकते हैं मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा नोबिता मैं सच के रहा हूँ आओ तुम खुद ही देख लो आँ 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 अले नोबिता देले चलो मैं चाट कर रही हूँ देले चलो हे नोबिता शिजूका तुम दोनों कहा जा रहे हो क्या सचमुष नोबिता मैं भी आना चाहता हूँ हलो आँटी हलो आँटी हलो बेटा दोरे मोन हमें बताओ मश्रूम्स कहा पर है चलो हम शरू हो जाएं हमें इस माउंटेन पर जाना है अब तुम सब पहन लो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजूका मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला हे नोबिता देखो यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स है शिजूका आँब वहाँ जाकर देखते है अच्छो ठीक है ज़रा में ले रुको तो सही जल दिया बढ़िया लगता है हमारे यहाँ सारा समान अच्छी क्वालेटी का होता है यह निजे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम, चार क्रोकेट्स ठाइक्च्यू मैडम, आज मश्रूम्स बहुत सस्ते बिक रहे हैं और बहुत बढ़िया भी हैं आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम आप खरीद लो क्यों नहीं यह हैं तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलती हूँ देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बासकर तो फॉल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे चीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए अच्छा एडिया है एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं पर अगर कीमत यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुकार बाकी सब अभी तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो उपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चलकर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं वह मला गया क्या खुश्व है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाँ मज़ा आ गया तुम इती जल्दी में मत खाऊनो बिता चोड़ो ना यार खाने में दो यह अब तयार नहीं हुआ है जियार अब सब्र करो चलो वापस चलते हैं अब ठीक है चलो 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 ऐसा करते हैं घर चलतकर मॉम को सप्राइस कर देते हैं चलो ठीक है इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइस के हो जाएंगे अच्छा अँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जर मन करें आजाना रोडी मॉन क्या डाटने कोई मश्री पकड़ी होगी आओ देखें हे सुनियो हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हे तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स है हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते है हाँ मतलब ये अठी क्वालिटी के है हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच्छ उटा के माउंटेन से लाए है क्यों शिजूका ठीक हाना हाँ जियान तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम जलते है चाहो तो एक लेलो सुनियो हाँ लगील नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मच्छिया मैंने पहले कभी नहीं पगड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरेमोन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डाग आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं हाँ अच्छा इडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉम डिनर का वक्त हो गया है अरे पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे हैं ये देखो ये सब क्या है मुझे तंग मत करो मैं बहुत बिजी हूँ ये ये तो ये मश्रूम और मचलिया अरे ये कैसे हो सकता है मॉम मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूम ग्रिल्ड मश्रूम्स और ग्रिल्ड फिश ठीक है ना नहीं यह नहीं हो सकता यह तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन यह सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता यह बिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं आप इतनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बेकुल